ड्राइफुट्स एक किड्नी फिले पेशिंट के लिए मना होते हैं मगर वो क्यों मना होते हैं यह बहुत कम पेशन्ट जानते हैं अगर हमें ड्राइफुट्स मना है तो उसके जगा हम क्या खा सकते हैं और क्या नहीं खा सकते हैं इस सब को explain कर रहा हूँ, मैं आपको इस वीडियो के अंदर हूँ जब किसी kidney failure patient में kidney कम काम कर रही होती है, तो kidney की बहुत सारे काम रुख जाते हैं kidney हमारी body में पानी को निकालने का काम, body में salt regulate करने काम, blood बनाने काम, vitamin D को activate करने काम नजाने कितने काम हमारी body में करती है, जब इसी kidney को नुकसान हो रहा है, तो सारे के सारे काम हैं, ये कहीं हेंपर होने शुरू हो जाते हैं, उनमें नुकसान होना शुरू हो जाता है, वो कम होने शुरू हो जाते हैं अब अगर ऐसी body के अंदर जहाँ पर kidney tank से चीज़ों को बाहर नहीं निकाल पारी एक kidney failure का patient dry foods का intake करता है तो dry foods के साथ साथ वो बौधी के अंदर बहुत सारे ऐसे minerals लेके जाता है जो कि उसको नहीं लेके जाने चाहिए और उसमें सबसे खतनाक होता है potassium कोई भी चीज हम खाते पीती हैं उनके अंदर कम या जादा मातरा के अंदर potassium की मातरा होती ही होती है मगर जब हम किसी चीज़ को सुखा लेते हैं dry food बना लेते हैं तो उसमें water का content कम होनी की वज़द से potassium और बाकी minerals के जो concentration है वो बढ़ जाती है मालो की मैंने 100 gram अंगूर लिए उस अंगूर की अंदर 5% potassium है मालो जस्त मालो की 5% potassium है मगर जैसे ही वो अंगूर सूकी किश्मिश बनते हैं तो उसका जो weight है वो 100 gram से आ जाता है 40 gram अब 40 gram अंगूर की अंदर 5 gram क्या है potassium क्या है इसी वज़ा से अगर आप 100 gram किश्मिश खाऊगे तो आपकी body में कई गुना ज़ादा potassium जाएगा इसी तरह से जो बाकी dry foods हैं चाहे वो बदाम हैं, किश्मिश हैं, अक्रोट हैं मना होते हैं किसी भी kidney failure patient को इसमें खजूर भी आती है इसके अंदर छुवारा भी आता है इसमें चिलकोजा भी आता है तो जितनी भी हम dry food जानते हैं वो सारे के सारे मना होते हैं इसी वज़ासे जो आजकर हम देखते हैं कि candy बन कर आ रही है, आमला candy है पपीता की candy है यह सब भी मना होती है क्योंकि इनके अंदर ना सर्फ चीनी जादा होती है बिल्कि सारसत potassium की मात्रा भी increase कर जाती है अगर आप एक आता दाना खाओगे, कुछ नहीं होगा बट अगर आप इसे routine में daily basis पर खाओगे तो potassium की मात्रा बढ़ने की वज़ासी वो आपके reporter में reflect कर सकती है कि इसी वज़ा से हर kidney failure patient को सभी type के dry foods मना कर दिया जाते है चाए वो berries हो चाए वो हमारे dried pineapple हो गया dried papaya हो गया यह सब कुछ मना हो जाता है kidney failure patient के अंदर मकर आप सवाल यह उठता है कि अगर हम dry food नहीं खा सकते है तो हम क्या खा सकते है अपनी body को ताकत देने के लिए तो यह kidney failure patient के लिए मेरे हमेशा advice होती है कि अगर आप ड्राइफूट्स नहीं खा रहे है मगर कुछ चीज़े ऐसी है जैसे मखाने है उनका यूज़ करकर आप बाडी के अंदर बहुत अच्छी है बैसल के अंदर या अलमुनियम की कड़ाई के अंदर आपने उसको थोड़ा सा रोस्ट कर लेना है उससे थोड़ा सा करारा कर लेना है कि जिससे आप उसे आराम से खा सको अगर आप रोस्टेट मखाना का यूज़ करते हो ड्राइफूट की चगा तो वह ना कि आपका प्रोटेश्यम बढ़ाएगा बलकि आपकी बॉड़ी के अंदर जुरूरी मिनियल्स है उनकी ड्राइफूट को भी पूरा करता बाँ मिल जाएगा तो ड्राइफूट को हमने पूरी तरह से अबॉइट करना है जो मखाने मार्केट में अवलेबल होते हैं आप उसको रॉस्ट कर लेजिए ये मखाने आपका प्रोटेश्यम नहीं बढ़ने देंगे क्योंकि इनके अंदर होता ही कम है बलकि ये आपको हेल्प करेंगे मिनियल्स को आपकी बॉड़ी में ले जाने के लिए जोगी है आपकी बॉड़ी की नॉर्मल फंक्शनिंग के लिए जरूरी है इसके साथ-साथ आप मुर्मुरे जो होते हैं जो हम देखते हैं जिसकी भेल पुड़ी बनती हैं उसको भी इसी तरह से रॉस्ट करकर हम ले सकते हैं क्योंकि ये मुर्मुरे आपको स्नैक की तरह यूज़ करने हैं इसमें बहुत ज़्याद ताकत तो नहीं होती बड़े आपकी लिए हल्पफुल रह सकते हैं स्नैक में आप इसके साथ-साथ पॉपकॉन का भी यूज़ कर सकते हैं जो पॉपकॉन हमें देखने को मिलते हैं बट इसमें अपने बटर का यूज़ नहीं करना इसको आपने बिना बटर के बिना सौल के किसी नौन स्टिक बरतंग के अंदर बनाना है इसका स्वाद भी आप स्नैक की तरह ले सकते हैं इनकी अंदर मिनेल की मात्रा कम होती है क्योंकि यह पॉफड होते हैं तो यह हमें help कर जाते हैं अपने body की अंदर मिनेल खास के potassium को regulate करने में और हमारी जो snack की जो appetite होती है हमें कुछ खाने का इच्छा कर रहा है उसे पूरा करने में तो मैं मुईत करता हूँ इस वीडियो से आप समझ गए होंगे कि किड्नी फिल्यर पेशेंट को हम क्यों ट्राइफूट्स को मना करते हैं और उनकी replacement में किस स्टाइटी चीज़े ले सकते हैं फिर भी कोई भी doubt हो कुछ भी पूछना चाहते हो तो हमारी doctors available है आप मुझसे भी आके मिल सकते हैं अब इसी के साथ आप से भी से चलने के आगए चाहूँगा मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार